हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। सड़सठी BPSC Re-Exam prelims को ध्यान में रखते हुए आज से हम लोग प्रीवियस ईयर का सेशन स्टार्ट कर रहे हैं। मैं सभी सब्जेक्ट के जो भी प्रीवियस ईयर में प्रश्न पूछे गए हैं वो आपको कराने वाला हूं पूरे पूरे डिटेल के साथ, और कुछ अपडेट भी मैं कर दूंगा आपको, कुछ महत्वपूर्ण फैक्ट भी बताते चलूंगा जो कि आगामी एग्जाम में आपके लिए जरूरी होगा, और आपको पता भी चलेगा कि दिन प्रतिदिन कैसे आपको प्रश्न का लेवल भी बढ़ा है। और प्रीवियस ईयर जरूर देख लेना चाहिए क्योंकि अच्छा खासा क्वेश्चन प्रीवियस से भी आ जाता है। तो सैंतालीसवीं जो BPSC में आपको एग्जाम हुआ था उसका मैं संविधान के प्रश्न स्टार्ट करता हूं, और ऐसे हर सब्जेक्ट का प्रश्न मैं कराऊंगा। इसका pdf भी मैं शेयर कर दूंगा, नीचे टेलीग्राम का लिंक देता हूं वहीं पर। अब यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत के प्रधानमंत्री मुख्य हैं। तो देखिए, भारत के जो प्रधानमंत्री मुख्य होते हैं ये किसका होते हैं? तो ये केंद्रीय सरकार का होते हैं, सरकार का मुख्य होते हैं। अगर कार्यपालिका प्रमुख पूछा जाता है तो वो राष्ट्रपति हो जाते हैं, ठीक। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका सबसे पहले आंसर मिला लीजिए, आपको बी हो जाएगा। प्रधानमंत्री के बारे में आर्टिकल 75 में आपको पढ़ने को मिलेगा। अब यहाँ से जो जो क्वेश्चन बन सकता है मैं आपको बता देता हूँ। देखिए, प्रधानमंत्री की नियुक्ति होता है। प्रधानमंत्री नियुक्ति कहने का मतलब जो लोकसभा है या राज्यसभा, कोई भी सदस्य प्रधानमंत्री बन सकता है। जैसे लोकसभा से बनने वाले प्रधानमंत्री जो कि काफ़ी प्रचलित नाम आपको जानते होंगे, जैसे कि सबसे पहले हमारे प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी, अभी नरेंद्र दास मोदी जी हैं। ऐसे जो कुछ कुछ प्रधानमंत्री जो लोकसभा से भी आते हैं, कुछ राज्यसभा से भी बने हुए प्रधानमंत्री, मैं इस राज्यसभा के सदस्य थे, जैसे कि इंदिरा गांधी, मनमोहन सिंह, ये राज्यसभा से बनने वाले आपको प्रधानमंत्री हो जाएंगे, राज्यसभा के सदस्य थे। अब कहने का मतलब कि अगर राज्यसभा के भी सदस्य नहीं है, लोकसभा के भी सदस्य नहीं है, तो क्या प्रधानमंत्री नहीं बन सकते? बन सकते हैं, लेकिन छः महीना के अंदर किसी न किसी को आपको सदस्यता लेना पड़ता है लोकसभा या राज्यसभा का। अब प्रधानमंत्री आपको बनने के लिए आपको वही चीज़ है, या तो आप लोकसभा के सदस्य हो या राज्यसभा के सदस्य हो। अगर कोई नहीं सदस्य है तो छः महीने के अंदर कोई भी सदस्यता आपको लेनी पड़ेगी प्रधानमंत्री बनने के बाद। और बहुमत दल के नेता प्रधानमंत्री होते हैं, आपको देखिएगा केंद्रीय स्तर पर तो संसद में बहुमत दल के नेता ही प्रधानमंत्री होते हैं और इनकी नियुक्ति किया जाता है। ये भी ध्यान में रखिए, क्वेश्चन बनता है यहाँ से। मुझे लगता है कि इस बार ये क्वेश्चन दे सकता है आपको कि प्रधानमंत्री क्या होते हैं, नियुक्त होते हैं, क्या होते हैं, उनको चुना जाता है, तो ऐसे याद रखिएगा वो नियुक्त होते हैं राष्ट्रपति द्वारा। इसके आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन और भी बताते हैं मैं आपको। क्वेश्चन नंबर चौवन है कि निम्नलिखित में किसको संविधान का मौलिक अधिकार लागू करने की शक्ति दी गई है? संविधान के मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट। अब इस बारे में जान लीजिए, आर्टिकल आपको पढ़ने को मिलेगा, भाग भी पढ़ने को मिलेगा, कहाँ से लिया भी ये भी। तो हमारे भाग संविधान के भाग तीन में देखिएगा फंडामेंटल राइट है, ठीक, ये याद रखिएगा। संविधान का मैग्ना कार्टा भी इसे बोला जाता है। ये बिल ऑफ राइट्स यूएसए से लिया गया है, इसकी संयुक्त राज्य अमेरिका से ये लिया गया है। और ये आपको आर्टिकल 12 से लेकर 35 तक अभी छह मौलिक अधिकार हैं।
छह मौलिक अधिकार हैं और पहले सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन आपको सातवां मौलिक अधिकार संपत्ति का अधिकार को आर्टिकल 300 ए में डाल दिया गया हटाकर और इसे लीगल राइट बना दिया गया। कहने का मतलब ये ध्यान में रखिएगा। और मौलिक अधिकार लागू करने की शक्ति किसको है? तो ये संसद को है, ये बात ध्यान में रखिएगा। यहाँ पर दे रहा है लागू करने की शक्ति या मौलिक अधिकार में कोई संशोधन, ये करना का शक्ति संसद को ही होता है। और संसद में कौन कौन आ जाते हैं? तो संसद में राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा, ये तीनों मिलकर संसद का निर्माण करता है। जैसे कि आर्टिकल उनासी में आपको दिया रहता है संसद के बारे में, आर्टिकल 80 में लोग आपको राज्यसभा के बारे में, आर्टिकल इक्यासी में लोकसभा के बारे में दिया हुआ है, ठीक। अब यहाँ से दो सवाल और बनते हैं कि आपके दिमाग में आया होगा सर्वोच्च न्यायालय, उच्च न्यायालय, ये क्या है? तो ये संरक्षक है। संरक्षक कहने का मतलब कि अगर उल्लंघन होता है आपका फंडामेंटल राइट का, तो उसे बहाल करने के लिए आर्टिकल 32 के तहत पांच रिट जारी करता है, ये सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं। और आर्टिकल 226 के तहत जो आपको जारी करता है आप अलग अलग हाई कोर्ट, आपके फंडामेंटल राइट के उल्लंघन होता है तो, तो यहाँ पर आपको हाई कोर्ट में आर्टिकल 226 के तहत जा सकते हैं। तो कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए। अभी आपको पता है कि अभी हमारा पंद्रहवा जो राष्ट्रपति भी चुन लिए गए हैं और ये पहली आदिवासी राष्ट्रपति है, तो ये क्वेश्चन आना एकदम तय है। अभी लिख लीजिए, पूछेगा कि भारत की पहली आदिवासी महिला राष्ट्रपति कौन है, तो यही आपको मुर्मू, या पूछ सकते हैं कि भारत की दूसरी महिला राष्ट्रपति कौन है, तो यही आपको द्रौपदी मुर्मू। ऐसे भी क्वेश्चन पहले आपको प्रतिभा सिंह पाटिल थी। ऐसे क्वेश्चन पूछ सकता है कि ये कहाँ से थी, ये उड़ीसा से है। ये पूछ सकता है कौन नंबर की राष्ट्रपति बनी है, तो पंद्रहवें नंबर की राष्ट्रपति बनी है। राष्ट्रपति बनने के लिए क्या योग्यता होना चाहिए? भारत के नागरिक होना चाहिए, आपको 35 वर्ष उम्र पूरा होना चाहिए, आपको लोकसभा के सदस्य चुनने योग्य होना चाहिए, और आपके पास क्या हो, कोई भी आपको सरकारी पद या आप कोई भी आपको देखिएगा कि आप दिवालिया पागलपन ये सब नहीं होना चाहिए। पचास अनुमोदक होना चाहिए, पचास प्रस्तावक होना चाहिए राष्ट्रपति के नाम जब भी आता है तो। और इस निर्वाचक मंडल के बारे में आर्टिकल चौवन में दिया हुआ है, इनके निर्वाचक मंडल में कौन कौन शामिल हो सकते हैं, तो राज्य के जो अलग अलग विधानसभा है उसके सभी राज्यों के, जैसे केंद्र शासित राज्य में भी पांडुचेरी और दिल्ली में विधानसभा है, अभी जम्मू कश्मीर में भी बन चुका है। तो जब जम्मू कश्मीर के विधानसभा आपको देखिएगा कि वहाँ भी अब चुन कर आते हैं तो वो भी भाग लेंगे राष्ट्रपति के चुनाव में। और अलग अलग जो राज्य हैं उनके विधानसभा के सदस्य, लोकसभा के सदस्य और राज्यसभा के सदस्य, लेकिन सभी निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं, ये भी ध्यान में रखिएगा, मनोनीत कोई नहीं, निर्वाचित भाग लेते हैं। आगे चलते क्वेश्चन देखते हैं पचपन। यहाँ पचपन मतलब ये क्वेश्चन नंबर तीसरा है, यहाँ पर आगे बुक अगर प्रीवियस ईयर का रखे होंगे तो उसमें से मिला लीजिएगा। भारत के राष्ट्रपति किसके द्वारा हटाया जाता है, हटाया जा सकता है? तो भारत के राष्ट्रपति आपको किसके द्वारा, संसद द्वारा हटाया जा सकता है। आर्टिकल इकसठ के तहत राष्ट्रपति पर महाभियोग लगाया जाता है, ठीक। ये महाभियोग अगर संविधान के उल्लंघन करते हैं तो लगाया जा सकता है। और पहला नंबर जिससे आपको जिस संसद के जो कोई भी सदन में आपको प्रस्तुत करना है तो वन फोर्थ जो है साइन कर कर ये देना पड़ता है, और वो उसकी सूचना चौदह दिन पहले आपको राष्ट्रपति को भी देना पड़ता है महाभियोग के बारे में। अभी तक कोई राष्ट्रपति महाभियोग द्वारा नहीं हटे आर्टिकल इकसठ द्वारा। अर्ध न्यायिक प्रक्रिया है, ये भी ध्यान में रखिएगा, ये महाभियोग तो आपको विशेष बहुमत से हटाया जाता है राष्ट्रपति को। इसके आंसर क्या होगा, संसद द्वारा।
क्वेश्चन नंबर यहाँ पर देखिए, निम्नलिखित में कौन सा विषय समवर्ती सूची में है? समवर्ती सूची, जैसे ये ये क्या होता है समवर्ती सूची सूची राज्य सूची जो होता है, संघ सूची होता है। तो हमारे संविधान में जो बारह अनुसूची दिया हुआ है, बारह अनुसूची, उसमें से सातवीं अनुसूची में अलग अलग जैसे सरकार के लिए वो सब्जेक्ट को बांट दिया गया है सिंपल भाषा में। तो सातवीं सूची में जो सातवीं अनुसूची है उसमें आप देखिएगा कि आपको तीन सूची बनाए गए हैं, यूनियन लिस्ट इसकी संघ सूची, स्टेट लिस्ट यानी कि राज्य सूची, कंकरेंट लिस्ट यानी कि समवर्ती सूची। वहीं पूछ रहा है कि समवर्ती सूची के विषय में कौन इसमें शामिल है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? शिक्षा। शिक्षा कब शामिल किया गया ये भी मैं आपको बताऊंगा। आंसर हो जाएगा इसका बी, शिक्षा हो जाएगा। बाकी आप रक्षा देख लीजिए, डिफेंस ये तो केंद्र सरकार का विषय है, पुलिस कृषि ये आपको राज्य सरकार का विषय है। अब यहाँ पर कुछ क्वेश्चन यहाँ पर बन सकता है कि ये जो सूची है आखिर ये क्या है, तो केंद्र सूची पर जो विषय है उस पर केंद्र कानून बनाता है, इसकी संसद। राज्य सूची के जो विषय है राज्य बनाते हैं, लेकिन केंद्र अगर जरूरी समझता है या राज्य जरूरी समझे कि यह केंद्र के विषय महत्वपूर्ण है तो आर्टिकल दो सौ उनचास के तहत उसे आपको बोल सकता है कि बहुत महत्वपूर्ण विषय, केंद्र आपको कानून उस पर बना सकता है। अब फिर आपको समवर्ती सूची पर दोनों बना सकता है, केंद्र और राज्य दोनों कानून बना सकते हैं, लेकिन कानून में अगर टक्कर होता है तो केंद्र वाला कानून को ज़्यादा तवज्जो दिया जाता है। पहले देखिएगा सब्जेक्ट डिवाइड थे, पहले यूनियन लिस्ट में इसकी संघ सूची में आपको संतानवे सब्जेक्ट थे, मतलब माफ कीजिएगा ये पूछ रहा है कि हाँ पहले आपको संतानवे सब्जेक्ट थे, अब हो गए हैं सौ सब्जेक्ट संघ संघ सूची में। स्टेट सूची में पहले छाछठ थे, स्टेट सूची में घटे हुए हैं इकसठ हो गए हैं। और पहले समवर्ती सूची में कितना सब्जेक्ट था तो सैंतालीस था, अभी बढ़कर बावन हो गया है। ये भी याद रखिएगा, आपको डाटा भी रिसेंट का मैं आपको बताते चलता हूँ। तो ये आपको जैसे कि बयालीसवें संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ छिहत्तर में, बयालीसवें संविधान संशोधन में वन, शिक्षा, जीवधारियों के संरक्षण, माप तौल, एडमिनिस्ट्रेटर एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ आपको जस्टिस वाला कुछ क्षेत्र जैसे हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट वाला छोड़ छोड़कर ये सब जो थे बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा ये समवर्ती सूची में डाल दिए गए थे, जिसमें शिक्षा भी डाल दिया गया था। छप्पन के आंसर भी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर संतावन देखिए, जिस समिति की सिफारिश पर भारत में पंचायती राज की स्थापना की गई उसका अध्यक्ष कौन था? पंचायती राज, ग्राम पंचायत के बारे में आर्टिकल 40 में आप पढ़ते होंगे। गांधी जी का सपना था कि ग्राम स्तर पर शासन होना चाहिए, इसकी सत्ता का विकेंद्रीकरण होना चाहिए। तो ये आपको बलवंत राय मेहता समिति का गठन किया गया, जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थे उस समय उन्नीस सौ सत्तावन में, और इन्होंने अपना रिपोर्ट प्रस्तुत किया। तो यह सबसे पहले आप देखिएगा कि इन्हीं के आपको अध्यक्ष बनाया था, बलवंत राय मेहता समिति की अध्यक्षता में एक कमेटी बनाया गया था और उन्होंने रिपोर्ट प्रस्तुत किया। तो फिर देखिएगा दो अक्टूबर, दो अक्टूबर उन्नीस सौ आपको देखिएगा कि उनसठ से दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ से आपको लागू किया जाता है, सबसे पहले राजस्थान के नागौर से, फिर कुछ दिनों बाद आंध्र प्रदेश में लागू कर दिया जाता है। ठीक, तो ऐसे कर कर आप देखिएगा कि आपको पंचायती राज व्यवस्था लागू किया जाता है और बलवंत राय मेहता समिति ने सिफारिश किया था। त्रिस्तरीय व्यवस्था था, मीन्स की ग्राम स्तर पर, ब्लॉक स्तर पर, जिला स्तर पर। ये त्रिस्तरीय व्यवस्था के बारे में बलवंत राय मेहता समिति बताए थे, अशोक मेहता समिति बताए थे दो स्तरीय व्यवस्था के बारे में, ठीक, मतलब कि पंचायती राज के बारे में। चार स्तरीय पंचायती राज व्यवस्था मात्र एक राज्य में है, वो है पश्चिम बंगाल। ये भी याद रखिए, क्वेश्चन पूछता है तो आप लगा लीजिएगा।
अब ये जो है पंचायती राज व्यवस्था के बारे में कौन से आर्टिकल में दिया हुआ है, तो इसे संवैधानिक दर्जा दिया गया तिहत्तरवां संविधान संशोधन द्वारा। पहले संवैधानिक दर्जा नहीं था तो नियमित समय पर आपको चुनाव भी नहीं होते थे, एक एक जो मुखिया थे बीस बीस साल तक रहते थे, कोई ज़्यादा इनके पास शक्ति भी नहीं होता था, नहीं पैसे होते थे खर्च करने के लिए। लेकिन तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे द्वारा, जो कि लागू हो गया चौबीस अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे द्वारा। अब देखिएगा कि इनको पाँच साल के लिए समय भी बना दिया गया, महिलाओं को आरक्षण भी इसमें दिया गया और और भी पैसे खर्च करने के लिए आपको बनाए गए वित्त आयोग भी, राज्य वित्त आयोग का गठन किया गया। ये सिफारिश करता है तो उसमें राज्य और केंद्र दोनों पैसे डालते हैं। राज, अब देखिए ये जो है पंचायती राज असल में विषय है राज सूची का, ये भी ध्यान में रखिएगा। पंचायती राज दिवस 24 अप्रैल को मनाते हैं, ये भी याद रखिए, फैक्ट पूछता है तो। पंचायती राज के बारे में ग्यारहवीं अनुसूची में दिया हुआ है, जब संवैधानिक दर्जा मिला तो ग्यारहवीं अनुसूची में इसे जोड़ दिया गया, और नगर और नगर पालिका वाला शासन को बारहवीं अनुसूची में जोड़ दिया गया। क्वेश्चन ये पूछता है, आगे जो क्वेश्चन मैं एक और लिया हूँ वहां से मैं आपको बताते चलूंगा। क्वेश्चन आगे देखिए, लोकसभा में राज्यवार सीटों का आवंटन उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर आधारित है, यह निर्धारण किस वर्ष तक यथावत रहेगा? राज्यसभा में सीटों का जो आवंटन है उन्नीस सौ इकहत्तर के जनगणना पर आधारित है, इसके दो उन्नीस सौ इकहत्तर की जनगणना पर ही आपको सीट आगे तक मतलब रहेगा, अभी कोई आपको इसमें नहीं किया गया संशोधन। तो ये आपको 2026 तक रहेगा, ये प्रक्रिया 2026 तक रहेगा। और 2026 में आप देखिएगा कि अलग-अलग राज्यों में फिर से आपको होगा और देखा जाएगा कि किस राज्य में कितना सीट बढ़ता है। अब आगे आने वाला समय ही बताएगा, क्योंकि बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा ये कर दिया गया था कि 2000 तक ऐसा रहेगा। फिर आपको 2001 में चौरासी चौरासी जो संविधान संशोधन हुए थे उसमें ये प्रावधान कर दिया गया, तो 2026 तक यथावत आपको सीटों की संख्या रहेगी। अब आगे देखना है कि सरकार क्या करता है। क्वेश्चन नंबर उनसठ देखिए, भारत में पंचायती राज व्यवस्था सर्वप्रथम राजस्थान और, और कहाँ आरंभ हुई थी? तो 2 अक्टूबर आपको देखिएगा, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को तो राजस्थान के नागौर से स्टार्ट होती है, फिर उसके बाद आंध्र प्रदेश में स्टार्ट होती है। तो ये पूरे राज्य में आंध्र प्रदेश में स्टार्ट होती है। उनहत्तर के आंसर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो क्वेश्चन अगर पूछता है तो आराम से आपको लगा लेना होगा। और उस समय के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू थे, ये भी याद रखिएगा। आगे चलते क्वेश्चन नंबर, अब यहाँ पर पंचायती राज से संबंधित और भी क्वेश्चन मैं करा देता हूँ। जैसे पूछता है कि पंचायती राज व्यवस्था को जो संवैधानिक दर्जा देने के लिए कौन समिति ने बोला था, तो एल एम सिंघवी समिति ने बोला था कि संवैधानिक स्थिति इनको मिलना चाहिए पंचायती राज व्यवस्था। तो उसके बाद ही देखिएगा कि तिहत्तरवां संविधान संशोधन होता है और फिर इनको पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा दिया जाता है। क्वेश्चन नंबर साठ देखिए, राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य मनोनीत किए जाते हैं? राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा सदस्यों की संख्या जो मनोनीत किए जाते हैं यह है आपको बारह। ये कुछ विशेष क्षेत्र से मनोनीत किए जाते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। जैसे कि ये कला के क्षेत्र से, साहित्य के क्षेत्र से, सामाजिक सेवा, विज्ञान, ये सब क्षेत्र से आपको देखिएगा आर्टिकल 80 के तीन में यह प्रावधान दिया गया है, राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं। राज्यसभा में अधिकतम संख्या जो हो सकता है सदस्यों का 250 हो सकता है, लेकिन अभी जो चुनाव होता है 245 पर होता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। और इसमें से भी 12 आपको राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं।
अब यहाँ पर कुछ सवाल ये बनता है कि दो ये ये दो क्या है? ये दो राज्यसभा में राष्ट्रपति मनोनीत करते थे, लेकिन एक सौ चारवा संविधान संशोधन जो हुआ, मतलब कि अभी का 104 जो संविधान संशोधन हुआ, उसमें ये प्रावधान हटा दिया गया एंग्लो इंडियन वाला। तो ये भी ध्यान में रखिएगा, क्वेश्चन पूछता है तो याद रखिएगा, एंग्लो इंडियन अब मनोनीत नहीं होंगे। क्वेश्चन नंबर इकसठ, यहाँ पर देखिए क्वेश्चन अगला है, पंचायत के चुनाव कराने हेतु निर्णय किस, किसके द्वारा लिया जाता है? और बेसिक सी बात है, ये आपको राज्य सूची का विषय है। राज्य सूची का विषय है तो राज्य इसमें पंचायत के चुनाव कराने के लिए हर पाँच वर्ष में, अगर पाँच वर्ष से पहले विघटित हो जाता है तो छः महीने के अंदर चुनाव कराना पड़ता है। ये तिहत्तरवें संविधान संशोधन द्वारा आपको जब संवैधानिक दर्जा दिया गया तो उसमें यह नियम लिखा गया है। तो यहाँ पर एक इकसठ के आंसर क्या हो जाएगा, ये राज्य सूची का विषय और इसमें उनतीस विषय दिया गया है। पंचायती राज में उनतीस विषय है, नगर पालिका नगर निगम में अठारह विषय है। आगे चलते क्वेश्चन देखिए आगे बासठ, यहाँ पर कि भारत के संविधान के निम्नलिखित में कौन सा अनुच्छेद प्रेस की स्वतंत्रता से संबंधित है? प्रेस की स्वतंत्रता वाक स्वतंत्रता के अंतर्गत ही आता है। और आर्टिकल 19 के आपको ए में देखिएगा कि इसमें दिया हुआ है छह प्रकार की जो स्वतंत्रता है, उसी में एक आपको आर्टिकल 19 के ए में ही देखिएगा कि अभिव्यक्ति की भी स्वतंत्रता आता है, जिसमें प्रेस की स्वतंत्रता होता है। लेकिन कुछ आपको उस पर प्रतिबंध भी लगाया गया है, हर आर्टिकल जो 19 में दिया है उस पर कुछ प्रतिबंध भी लगाया गया है, ये भी ध्यान में रखिएगा। तो ये हो जाएगा ए इसका आंसर। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर तिरसठ, निम्नलिखित में से किस संविधान संशोधन अधिनियम को लघु संविधान कहा गया? लघु संविधान के संशोधन अधिनियम को कहा गया, यह भी बताना है आपको। तो ये बयालीसवें संविधान संशोधन को आखिर क्यों कहा गया? आपको पता है कि 1975 से आपको 77 के बीच इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री थी, तो आपात लागू की थी आंतरिक अशांति के कारण, जो कि बाद में आंतरिक अशांति के दौर पर सशस्त्र विद्रोह जोड़ दिया गया। इसे काला डे उस समय बताया गया था, उस समय के काला दिन बताया जाता था। बयालीसवें संविधान संशोधन उसी समय किया गया था उन्नीस सौ छिहत्तर में, और बहुत से प्रावधान में चेंजिंग किए गए थे, जैसे कि मौलिक कर्तव्य के एक अलग पार्ट लाया गया यूएसएसआर से, आप देखिएगा वो ग्रहण किया गया और आर्टिकल इक्यावन के ए में जोड़ दिया गया और संविधान के भाग फोर ए में। फिर आप देखिएगा इसी में आपको समवर्ती सूची में पाँच सब्जेक्ट डाल दिए गए निकाल कर। फिर आप देखिएगा कि इसी में आपको जो प्रस्तावना है उसमें समाजवादी पंथ निरपेक्ष आपको अखंडता वाला शब्द जोड़ दिया गया। तो बहुत से इसमें प्रावधान को चेंज किया गया था, इसलिए बयालीसवें संविधान संशोधन को मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बोला जाता है। ठीक, तिरसठ के आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, उन्नीस सौ छिहत्तर में ये हुआ था। क्वेश्चन नंबर आगे देखिए कि जम्मू कश्मीर के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? जम्मू कश्मीर के राज्यपाल की नियुक्ति कौन करता है? लास्ट क्वेश्चन है ये। तो ये ओबीसी सी बात है कि पहले जम्मू कश्मीर में उपराज्यपाल आपको होते थे, राज्यपाल होते थे, आप कीजिएगा राज्यपाल, और इसकी नियुक्ति जो किया जाता क्योंकि आर्टिकल 370 के तहत विशेष राज्य का दर्जा मिला था, तो इसकी नियुक्ति कौन करते थे? तो वही भारत के राष्ट्रपति। वैसे भी आपको राज्यपाल की नियुक्ति राष्ट्रपति ही करते हैं, ये आप सभी को पता होना चाहिए। अब यहाँ पर यह है कि जम्मू कश्मीर को अब केंद्र शासित प्रदेश बन गया है जम्मू कश्मीर और लद्दाख, और ये हुआ इकतीस अक्टूबर 2019 में। अब 31 अक्टूबर को इसलिए क्योंकि 31 अक्टूबर को सरदार वल्लभ भाई पटेल का जन्मतिथि बनता था, एकता दिवस के रूप में बनता था, और जो विखंडित भारत था उसको एकीकरण में आपको बिस्मार्क की भूमिका कौन निभाए थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल निभाए थे, तो वो भी यादगार करने के लिए। तो ये चौंसठ के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, ए आपको हो जाएगा डी।
देखिए यही क्वेश्चन था जो कि आपको सैंतालीसवें बीपीएससी में संविधान से पूछा हुआ था। I hope आप लोगों ने सभी क्वेश्चन सही किए होंगे और जो भी फैक्ट है मैं आपको बताते चलूंगा। इसे जल्दी खत्म कर दूंगा, दो से तीन दिन में सारा संविधान का क्वेश्चन खत्म कर दूंगा। उसके बाद और भी सब्जेक्ट में मैं हाथ लगा दूंगा। बाकी आप देखिएगा हिस्ट्री का भी चल ही रहा है सेशन, जो भी महत्वपूर्ण प्रश्न है कोशिश करूंगा कि आपके एग्जाम से पहले करा दूं और पूरे आपको रिवीजन भी कि अच्छा लगे आपको भी एग्जाम अच्छे से निकाल पाए। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, वीडियो देखने को बहुत बहुत धन्यवाद।